हेलो दोस्तों, good morning to all of you. दोस्तों, The Civil Time के प्लेटफॉर्म पे एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों <clears throat> दोस्तों हमारे अभी जो साइंस की सीरीज है, इसमें जो हमारी जो अगली वीडियो है वो एनिमल किंगडम का है और बड़ा महत्वपूर्ण है। देखिए, अब जो एनिमल किंगडम का एक दो वीडियो होंगे वो बड़ा महत्वपूर्ण होंगे, क्योंकि इनसे बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। और आपको पता होगा BPSC, RAS, Rajasthan administrative service, इनके नोटिफिकेशन आ गई है और जेपीएससी का आने वाली है। तो दोस्तों थोड़े से तैयार हो जाइए और बिल्कुल लग जाइए, कमर कस लीजिए अगले युद्ध के लिए, क्योंकि देखिए प्रीलिम क्वालिफाई करना रियली बहुत चैलेंजिंग हो गया है। और अगर इस पर अगर आपकी प्रिपरेशन अगर ढंग का नहीं हुआ तो फिर आप कहीं के नहीं रहेंगे, क्योंकि बीपीएससी ने अब किया क्या है कि दो तीन एग्जामिनेशन को एक साथ ले लेती है ये, और अगर एक बार अगर छूटे तो एक डेढ़ साल तक छूट गए। तो इसीलिए एग्जाम जो सिलेबस का जो भी हर एक पहलू पे पैनी नज़र रखिए और, और उसके लिए मेहनत करिए, अपनी क्वालिटी को इम्प्रूव करिए, अपने प्रिपरेशन के लेवल को बिल्कुल टाइट करके रखिए, बिल्कुल समझ गए। तो ठीक है दोस्तों, अगला पे आ जाइए। जैसे हम अभी एनिमल किंगडम में कहाँ पे थे, जैसे एनिमल किंगडम, किंगडम में आज हम आपको बताने वाले हैं। देखिए फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में चार किंगडम हो चुका था, आखिरी किंगडम ये आपका एनिमिलिया चल रहा है और इसमें हम लोग दो तीन फाइलम करवा चुके थे। अगला ये है जो फाइलम है प्लेंटी हेलमिंथस। फाइलम क्या है? फाइलम प्लेंटी हेलमिंथस, हेलमिंथस। देखिए इससे कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे मान लीजिए कुछ इससे रिलेटेड बीमारियां हैं, तो इसीलिए इनसे प्रश्न बनते हैं। तो देखिए इस जैसे इससे पहले अभी तक जो हमने पढ़ा था, जैसे पोरीफेरा, पोरीफेरा अभी तक पढ़े, पोरीफेरा के बाद सेलेंट्रेटा, सेलेंट्रेटा पढ़े हम लोग, सेलेंट्रेटा के बाद हम लोग टीनोफोरा पढ़े हैं, टीनोफोरा पढ़ने के बाद ये प्लेंटी हेलमिंथस है। तो देखिए ये इससे थोड़ा एडवांस हो गया, जैसे पोरीफेरा से थोड़ा एडवांस हो गया, सेलेंट्रेटा इससे एडवांस हो गया, टीनोफोरा इससे एडवांस हो जाएगा प्लेंटी हेलमिंथस, प्लेंटी हेलमिंथस। देखिए अब इसमें क्या होता है कि इस प्रकार के जो ऑर्गेनिज्म जीव होते हैं इनमें कुछ फीचर एनिमल वाला कुछ कैरेक्टर दिखाई देने लगा है, जिनके इनको छोटे छोटे आंख दिखाने, दिखाई देने लगे हैं, समझ गए? कुछ अंग इन पे के, कुछ अंग इनके नजर आने लगे हैं। तो इसीलिए थोड़ा सा बिल्कुल ध्यान रखिएगा। इसका कुछ फीचर को लिख, लिख लीजिए। ये देखिए, this group include more complex design. पहले जो सिंपल सिंपल थे, अब थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होने लगा, समझ गए? बायलेटरली सिमेट्रिकल दिखाई देने लगे। बायलेटरली सिमेट्रिकल का मतलब होता है कि इनके शरीर को आप अगर आप देखेंगे तो इन्हें डिवाइड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए ऐसे बिल्कुल दिखाई देने लगे ये, है ना, इस प्रकार का। अगर इसको अगर डिवाइड करना पड़े तो बिल्कुल ऐसे ऐसे दिखाई देने लगे ये, समझ गए? तो अगर इन्हें काटेंगे बीच से तो बिल्कुल दो इक्वल पार्ट में बढ़ जाएंगे ये। तो इसका क्या है फीचर, बायलेटरली लेटरली सिमेट्रिकल, ठीक। इसके बाद क्या है जैसे, और बाकी तो फीचर जैसे मान लीजिए यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक आप लिख लीजिएगा, फिर मल्टी सेलुलर ये सब तो होगा ही, मल्टी सेलुलर ये सब तो होगा ही। ये बायलेटरल सिमेट्रिकल एक फीचर बढ़ गया ये, समझ गए। इनमें देखिए जैसे इसमें मैक्सिमम इंसेक्ट आते थे, ये फ्री लिविंग, जैसे ये अब क्या free, free living, free living मतलब इनको अब किसी की सहायता ग्रुप ग्रुप की जरूरत नहीं है, फ्री लिविंग हो गई है, समझ गए। ये पैरासाइटिक नेचर के, पैरासाइटिक मतलब पैरासाइटिक नेचर मतलब ये नुकसान करने वाले, ये मान लीजिए जो भी जैसे मान लीजिए इनके संपर्क में जो भी आया उसको इन्होंने नुकसान पहुंचाया, समझ गए। ये, ये रिबन लाइक का स्ट्रक्चर, इनका जो बॉडी का स्ट्रक्चर दिखेगा इस प्रकार का, बिल्कुल रिबन लाइक का स्ट्रक्चर है, है ना, ऐसे ऐसे तो रिबन लाइक का स्ट्रक्चर दिखाई देने लगे ये, समझ गए, रिबन लाइक का स्ट्रक्चर। जैसे इनके जो कुछ ऑर्गन्स, कुछ इनके अंग जैसे डेवलप होने लगे, कुछ जैसे मान लीजिए इनका जो माउथ डेवलप हो गया था, उसके जो जैसे मान लीजिए इनमें से एक ऐसा सिस्टम जो डाइजेशन के लिए भी रिस्पॉन्सिबल था, ये भी सिस्टम डेवलप होने लगा था, विकसित होने लगा था। एक्सक्रीशन के लिए जैसे मान लीजिए अनवांटेड चीज़ को, जैसे हमारे जो एक्सक्रेटरी ऑर्गन्स है ना, हमारे जो एनस है, पेनिस है, इस प्रकार का इसके भी एक्सक्रेटरी ऑर्गन्स डेवलप होने लगे इनके, जो कुछ चूसने वाले, जैसे सुकिंग, जैसे मान लीजिए खाने वाला, ये भी ऑर्गन, जैसे इनमें क्या था कि हुक, स्पाइंस, ये सुकर नेचर नेचर के थे। जैसे मान लीजिए इस, इसका सिंपल एग्जांपल, जैसे बच्चों में जोंक हुक होते थे, वो क्या करते थे, जब बच्चे को जो न्यूट्रिशन मिलता था, जो भोजन मिलता था, उन्हीं को ये सोखने लगे, उन्हीं से कुछ अपने लिए इस्तेमाल करने लगे, समझ गए। तो ये क्या होता है, इसके एक शुक्र नेचर मतलब सोखने वाला ये सब गुण इसमें होने लगा था, मतलब हुक हो गया, स्पाइंस हो गया, ये सब इनके फीचर होने लगे, समझ गए। तो ये इनका कुछ फीचर था, कुछ फी-, कुछ इसका फीचर और लिख लीजिए। इनमें क्या था कि <clears throat> बॉडी इनका सॉफ्ट था, थिन था बिल्कुल। ए, ये ट्रिप्लोब्लास्टिक हो गया, जैसे मान लीजिए ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब इनके ऑर्गन को अगर आप देखेंगे ना तो देखिए इक्टोडर्म बाहर वाले, इंडोडर्म, जिसे अगर इसके लेयर को काटेंगे तो क्या हो गया, बाहर वाले हो गए इक्टोडर्म, इक्टोडर्म, इधर वाले हो गए इंडोडर्म, इंडोडर्म, यहाँ बीच वाले हो गए मेजोडर्म। तो इस प्रकार का इसका जो, जो इंटरनल कैविटी है उसके स्ट्रक्चर को अगर आप देखेंगे तो वेल डिफाइंड थे। तो ये धीरे धीरे मतलब जैसे टीनोफोरा से थोड़ा एडवांस हो गया, ये डाइजेस्टिव सिस्टम इसमें एक अच्छा डेवलप था, समझ गए। इसका अगर कुछ आप एग्जाम्पल अगर आप लिखेंगे तो ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। जैसे फैसियोला लिवर फ्लू के मेनली बच्चों में होता था, तो इसका उदाहरण क्या हो जाएगा, प्लेंथी हेलमिंथस का, प्लेंथी हेलमिंथस का हो जाएगा <clears throat> उदाहरण जरूर, जैसे प्लेंथी हेलमिंथस का हो जाएगा आपका उदाहरण जरूर लिखिएगा फैसियोला, फैसियोला, फैसियोला को बोलते हैं लिवर फ्लूक, लिवर फ्लूक मतलब ये छोटे बच्चों में मेनली होते थे, उनके जो जैसे उनके जो बच्चे के शरीर से न्यूट्रिशन दूध, जैसे मदर जब दूध पिलाती थी या ऐसे दूध पीते हैं तो वो सोख लेता था, मतलब उस न्यूट्रिशन को बच्चों को फ़ायदा नहीं होता था, ये जो जोक होते थे जो रिबन लाइक ये उसे सोख लेते थे, लिवर फ्लूक बोलते थे। फिर देखिए कि फिर होता था चिस चिस्टोमा या ब्लड शुगर बोलते हैं, ब्लड फ्लूक, इस चिस्टोमा इसको बोलते हैं हम लोग ब्लड फ्लूक, ब्लड फ्लूकर बोलते हैं, मतलब ये ब्लड को चूसने वाले होते थे, समझ गए। फिर होता है टेनिया सोलियम हो जाएगा, टेप वर्म, ये जो छोटे बच्चों में जिसे ज़्यादा कॉमन था, टेनिया सोल सोलियम, ये जानते हैं, इसे बोलते हैं हम लोग जैसे टेप वर्म, टेप वर्म ये जानते हैं, ये जो टेनिया सोलियम छोटे बच्चे में बड़ा कॉमन था, जो जोंक हो जाता था ना, ये यही टेनिया सोलियम है। और जैसे भारतीय सब कॉन्टिनेंट में ये बहुत, ये बड़ा कॉमन था। और जैसे अब तो थोड़ा सा ठीक हो गया है, अब इसके दवा हुआ जिसे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में उपलब्ध है और जो आशा कार्यकर्ता है या जो डॉक्टर है उनको या नर्स को सजेस्ट किया जाता है कि एक साल, दो साल, तीन साल के बच्चों को ये दवा हम उनको समय समय पे देते रहना चाहिए, ताकि जैसे होता क्या था कि भारतीय सब कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट के जो बच्चों का जो वजन बड़ा कम होता था, तो वजन कम होने का रीजन यही था कि इस प्रकार के जो जो फ्लूक है बच्चे के पेट में हो जाते थे, जो जो हो जाते थे, और ये बच्चों को न्यूट्रिशन को ये एब्जॉर्ब कर लेते थे, अपने लिए इस्तेमाल करते थे, तो बच्चा बेचारा कमज़ोर होते चला जाता था, मतलब अंडर वेट हो जाते थे, मतलब एक पर्टिकुलर उम्र पे जितना वजन होना चाहिए उतना वजन हो नहीं पाता था, उस से उम्र के हिसाब से वजन कम होता था, उनके ग्रोथ मतलब उनके हाइट का डेवलपमेंट कम होता था। तो रीजन इस प्रकार के जो फ्लूक हैं ये होते थे, क्योंकि ये जो बच्चों को न्यूट्रिशन जो मिलता था, बच्चों के न्यूट्रिशन को ये जो फ्लूक हैं, ये जो Flatworms है, ये एब्जॉर्ब कर लेते थे, खा जाते थे, इसलिए बच्चे कमज़ोर हो जाते थे। तो इसीलिए इस पे जैसे मान लीजिए बच्चों को साफ पानी या जो सड़े गले या बच्चों को पता नहीं होता है, कच्चे चीज़ को नहीं खिलाना खिलाना चाहिए, कच्चे चीज़ या ऐसे जो कॉन्टेमिनेटेड जो प्रदूषित चीज़ है जिसमें इस प्रकार का जैसे कॉन्टेमिनेटेड जो पानी का अगर संक्रमण हो जाता है और बच्चे इन्हें, क्योंकि छोटे बच्चे का नेचर होता है हर चीज़ को मुंह में अपना ले लेंगे, कोई खा जाएंगे, तो इस प्रकार के जो वर्म बढ़ने की संभावना होती है। ठीक है दोस्तों, अगला जो हम लोग पढ़ेंगे, अगला हो जाएगा आपका, <clears throat> अगला हम लोग पढ़ लेंगे जो दूसरा जो फाइलम है यह है आपका निमेटोडा। अगला है निमेटोडा, इससे भी थोड़ा सा एडवांस हो जाएंगे। उनमें क्या होगा जिससे देख लीजिए, अभी हम लोग पढ़ लिए क्या Platyhelminthes, अब इसके बाद हम लोग निमेटोडा पढ़ेंगे।
जैसे निमेटोडा या राउंड निमेटोडा, या इसी को निमेटोडा को हम लोग पढ़ते हैं, जैसे राउंड वर्म भी, Ringworm भी, राउंड वर्म या Ringworm. देखिए अब इसका जो क्या होता है, इसका फीचर क्या होता है कि देखिए इनमें ये मेनली एक्वेटिक होगा। इसका फीचर क्या है, एक्वेटिक मतलब पानी में रहने वाले होंगे, समझ गए ना। जैसे फ्री लिविंग और पैरासाइटिक, एक्वेटिक हो जाएगा, फ्री लिविंग, फ्री लिविंग हो जाएगा, पैरासाइटिक हो जाएगा। पैरासाइटिक मतलब ये नुकसान पहुंचा ले, हमारे लिए तो खतरनाक ही है ये। बॉडी इनका जो बाइलेटरली सिमेट्रिकल हो जाएगा, बाइलेटरली सिमेट्रिकल, बाइलेटरली सिमेट्रिकल इसका बॉडी हो जाएगा। ट्रिप्लोब्लास्टिक हो जाएगा, ट्रिप्लोब्लास्टिक, बिल्कुल ध्यान रखिएगा दोस्तों, इनके जो एक एक गुण है ना, ट्रिप्लोब्लास्टिक हो जाएगा। डाइजेस्टिव सिस्टम इसका है ना कंप्लीट, मतलब एक स्पेशल टाइप का, जैसे फेर्निक्स होते हैं, जैसे मान लीजिए गले वाले जो, जो सिस्टम फेर्निक्स, लैरिंक्स नहीं वाले फेर्निक्स इसका हो गया था, समझ गए। लेकिन इनका जो इंटेस्टाइन था, जैसे मस्कुलर हम लोग का जो एडवांस है उस लेवल का नहीं था, लेकिन हाँ कुछ डेवलप होने लगा था इसमें। इसमें देखिए, लेकिन इसे ट्रिप्लोब्लास्टिक हो गया। इनका जो कुछ जैसे मान लीजिए कैनल है ना, जैसे मान लीजिए इस प्रकार का ऐसे होने शुरू हो गए थे इनके, इनका जो कैनल बिल्कुल एलिमेंट्री कैनल इसका डेवलप हो गया था, लेकिन उस प्रकार का नहीं हुआ था जो और बाकी जीव का है या इंसानों का है, समझ गए। ये हो गया था इसका। जैसे सर्कुलेटरी सिस्टम जैसे इसमें प्रेजेंट था, जैसे मान लीजिए सर्कुलेटरी रेस्पिरेटरी सिस्टम फाउंड था, जैसे इसमें क्या था कि सर्कुलेटरी सिस्टम भी था, सर्कुलेटरी सिस्टम भी था, रेस्पिरेटरी सिस्टम भी था, सिस्टम भी था, लेकिन उस लेवल, उतने लेवल का एडवांस नहीं था, लेकिन कुछ इस प्रकार का सिस्टम इनमें डेवलप होने लगे थे, समझ गए। नर्वस सिस्टम भी था इनमें, नर्वस सिस्टम भी था, नर्वस सिस्टम भी था। और ये कुछ एक्टिविटी को एनालाइज करने लगे थे, समझने लगे थे, समझ गए, मतलब ये इनके अपना प्रॉपर इसका गुण था, समझ गए। पहले ही बता दें कि एक्चुअली पैरासाइटिक नेचर का था, ठीक ना। ये सब बहुत सारे बीमारी है, जैसे मान लीजिए एलिफेंटिएसिस, एलिफेंटिएसिस या फेल, फेलेरिएसिस, ये सब है ना। तो इनके कुछ बीमारियों इनसे जो होने वाले उसका नाम लिख लीजिए। जैसे इसमें लिख लीजिए एस्केरिस, एस्केरिस जो राउंड वर्म, राउंड वर्म कॉज करते थे, एस्केरिस, बिल्कुल बहुत महत्वपूर्ण याद रखिएगा, एस्केरिस राउंड वर्म। दूसरा लिख लीजिए एक काइलोस्टोमा, एक काइलोस्टोमा, ये होता था आपका हुक वर्म। ये हुक वर्म देखिए, ये भी छोटे बच्चे या कुछ बड़े बच्चे जो मान लीजिए पंद्रह सोलह साल तक के बच्चों तक का हुक वर्म हो जाता था, समझ गए, बड़ा खतरनाक, समझ गए। ये ये भी जैसे जब ये हो जाता है तो पेट में बहुत दर्द होने लग होने लगता है और ये भी न्यूट्रिशन को सोखने लगते हैं, खाने लगते हैं। अग, अगला महत्वपूर्ण है वुचेरिया वैनक्राफ्टी। वुचेरिया वैनक्राफ्टी का खूबी क्या है, अगला जो भी वुचेरिया, वुचेरिया बैंक्राफ्टी, देखिए ये थोड़ा थोड़ा खतरनाक है। इसमें क्या होता है कि जैसे फैलेरिया वर्म या फैलेरिएसिस, फाइलेरिएसिस या फेले फैलेरिया वर्म, मतलब इस प्रकार का। जैसे मान लीजिए वुचेरिया बैंक्राफ्टी, बिल्कुल ध्यान रखिएगा, जो अभी भारत में एक खतरनाक लेवल तक पहुंच गया था। जैसे बच्चों में जो होते हैं ना, ये मान लीजिए, या बच्चे क्या जो बड़े लोग में भी अगर ये वॉर्म चला गया तो एक पर्टिकुलर समय के बाद उनके हाथी पांव या हाथ फूल जाते थे, जिसे हम, हम, हम लोग बोलते थे ना कि फाइलेरिया। तो फाइलेरियसिस ये वॉर्म, वॉर्म से होने वाला डिजीज है, या बीपीएससी कई एक बार पूछा है, लोग दूसरे दूसरे मार के चले आते हैं। बिल्कुल एक्चुअली ये कोई इंसेक्ट से नहीं है, कोई मच्छर वच्छर, मच्छर काटती जरूर है लेकिन मच्छर उस वर्म के सलाइवा को ले जाता है और इंसानों में छोड़ दिया। तो इसलिए ध्यान रखिएगा जो फाइलेरियसिस होते हैं, वुचेरिया बैंक्राफ्टी एक वर्म है, एक कीड़ा है, इनसे होने वाला बीमारी है। तो दोस्तों बिल्कुल ध्यान रखिएगा।
वुचेरिया बैंक्राफ्टी क्या है, जो फाइलेरियासिस का एक कारण बनता है, तो ये इन्हीं से होने वाला बीमारी है। तो ठीक है दोस्तों, आज है ना, आज दो फाइलम हम बताएं। अगला देखिए फाइलम हमारा एनेलिडा और ऑर्थोपोडा है। ये अगले वीडियो में हम आपको कंप्लीट करके, क्योंकि देखिए ऑर्थोपोडा सबसे बड़ा एनिमल किंगडम का जो सबसे बड़ा है, सबसे ज़्यादा ऑर्गेनिज्म इसी में है, मतलब more than sixty percent seventy percent organism या जीव इसी में आ जाते हैं। तो इसे हम और डिटेल से कर लेंगे। अभी ये जो दो आपका जैसे Platyhelminthes और एनेलिडा, दो, दो का आप बताइए, इसको थोड़ा ध्यान से रिवाइज कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। जय हिंद।